ढाबा और रेस्टोरेंट का भी पनीर आप भूल जाएंगे जब मेरी रेसिपी से इसे बनाएंगे। बहुत ही आसान तरीका है, 20 या 25 मिनट ज़्यादा से ज़्यादा आपको लगेंगे और ऐसे पनीर की सब्ज़ी बनेगी कि घर पे सब खाते ही रह जाएंगे। तो ज़रूर देखें इस वीडियो को। इसे बनाने के लिए आप मेजरमेंट अच्छे तरीके से देख लें। यहाँ पे एक पैन है जैसे मैंने गरम कर लिया है, सिर्फ एक चम्मच तेल डालकर। यहाँ पे एक आधा प्याज जिसे बड़े टुकड़ों में कट किया है, साथ में एक शिमला मिर्च है उसे भी बड़े टुकड़ों में कट किया है और 250-300 ग्राम के करीब यहाँ पे पनीर है। आप अपने हिसाब से टुकड़े बड़े या छोटे कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को गरम पैन पे आपको एक दो मिनट के लिए सौते करना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, कुछ टाइम भी नहीं लगता है, यहाँ पे मेहनत भी नहीं लगती। अच्छा सा एक कलर और टेक्सचर आ जाता है इन सब्जियों के ऊपर और पनीर के ऊपर। और फिर जब इन चीज़ों को आप ग्रेवी में डालते हैं, जो ग्रेवी में बहुत ही मज़ेदार बनाने वाली हूँ, तो जो स्वाद है वो बिल्कुल दुगना हो जाता है। तो ऐसे अल्टी पल्टी करते हुए एक दो मिनट के लिए हम इसे सौते करेंगे। सौते करने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। जब भी हम बाहर की कोई चीज़ बनाने लगते हैं तो हमारे बहुत सारे बर्तन गंदे होते हैं, पूरा किचन गंदा हो जाता है। लेकिन आज ये सारी रेसिपी मैं सिर्फ एक पैन में बनाऊंगी और बनाने में भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा 20 या 25 मिनट लगेंगे। बहुत ही सिंपल इजी रेसिपी है, बट उसी के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। तो चलिए पनीर और बाकी चीज़ें मैंने अलग कर ली हैं। अब उसी सेम पैन में एक कड़छी तेल डाल दिया है। जैसे ही तेल गर्म हो गया, मैंने इसमें डाल दी है एक काली वाली इलायची, मोटी वाली, साथ में थोड़ी सी दालचीनी, तीन लौंग डाल दिए हैं और दो बड़ी इलायची डाल दी है। अब मैं आपको एक यहाँ पे सच बताऊंगी, ये जो दो बड़ी इलायची मैंने डाली थी, इससे इलायची का जो स्वाद है बहुत ज़्यादा आ रहा था सब्ज़ी में। तो मेरे हिसाब से अगर आप एक बड़ी इलायची या एक छोटी इलायची भी डालते हैं तो बहुत हो जाता है, उससे ज़्यादा ना डालें। अब मैंने इसमें डाल दी है सात आठ कलियाँ लहसुन की, साबुत, उसे कट नहीं किया है। एक बड़े साइज़ का प्याज ले लिया है मैंने, लंबे टुकड़ों में काटा है, उसे भी डाल दिया है। साथ में एक इंच टुकड़ा अदरक का, उसके छोटे टुकड़े करके वो डाल दिया है और तीन चार हरी मिर्चें बड़े टुकड़ों में। अब इन सारी चीज़ों को पकाने में कम टाइम इसलिए लगेगा क्योंकि हमने इसे मोटा मोटा काटा है। कोई भी मसाला आसानी से और जल्दी पक जाता है कम गैस पे जब हम उसे मोटा मोटा कट करते हैं। अब ये सारी चीज़ें मोटी काटी हुई हैं, इसलिए फटाफट से नरम हो जाएंगी, फटाफट से सॉफ्ट हो जाएंगी। आप हाई फ्लेम पर इसे या फिर मीडियम फ्लेम पर आसानी से पका सकते हैं। जैसे ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए प्याज, हम इसके अंदर बड़े टुकड़ों में टमाटर ऐड करेंगे। एक तो काटने की मेहनत बच गई आपको, बड़े टुकड़ों में चीज़ें काटनी हो तो फटाफट कट हो जाती हैं, और क्योंकि हम बड़ा बड़ा कट करके उसे सौते कर रहे हैं तो पक भी जल्दी जाता है। अब टमाटर को भी इसके साथ ऐसे ही हम पकाएंगे सॉफ्ट होने तक। जल्दी सॉफ्ट हो जाए इसलिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ।
अब इसमें हम डालेंगे काजू। आपको पता है कि ढाबे वगैरह में जो सब्जियां बनती हैं उसमें थोड़ा सा काजू डलता है। अगर आपके पास काजू नहीं है, आप काजू का टुकड़ा डाल सकते हो, मैं तो वही डाल रही हूँ, वो बाज़ार में बहुत सस्ता मिलता है। अगर जहाँ 200 का जो काजू मिलता है तो टुकड़ा आपको 100 में या उससे भी कम में मिलता है। तो जब भी आप ग्रेवी वगैरह के लिए काजू यूज़ करते हैं तो जो साबुत है उन्हें ना यूज़ करें, बल्कि इस तरीके से टुकड़े में यूज़ करें ताकि आपके पैसे भी बचें। अगर काजू नहीं है तो उसके बगैर भी आपका काम चल सकता है। अब इन सारी चीज़ों को हमें तब तक पकाना है जब तक ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए। जब ये बिल्कुल नरम हो जाए तब हम इसे ठंडा करके पीस लेंगे एक मिक्सर जार में। अगर पकने में टाइम लग रहा है तो ढक्कन लगा के थोड़ा पानी लगा के भी आप पका सकते हैं। तो यहाँ पे ठंडा हो जाएगा तो मिक्सर में इसकी पेस्ट बनाकर तैयार कर लूँगी। तो चलिए अब सेम पैन में हम थोड़ा सा तेल ले लेंगे। इसमें मैंने डाल दिया है तेज़पत्ता, शुरुआत में नहीं डाला था, आप इस स्टेज पे डाल सकते हैं, नहीं तो हमें निकालना पड़ता है पीसने से पहले। तेज़पत्ता डालने के बाद इसमें मैंने जो पेस्ट बना कर रखा था अभी प्याज, टमाटर और बाकी चीज़ों का, उसे ऐड कर देंगे। अब इस ग्रेवी को हमें बहुत अच्छे से भूनना है जब तक इसका ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता। ग्रेवी में से अच्छा स्वाद तभी आता है जब आप उसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे तरीके से भुनें तेल छूटने तक। तो इस बात का तो आपको खास ध्यान रखना ही है। इसी स्टेज पे हम इसमें देगी मिर्च डाल देंगे जिसका कलर बहुत अच्छा आता है। ये तीखा कम होता है मिर्च का पाउडर, बट इसका कलर ग्रेवी में लाल लाल आता है जो बहुत अच्छा लगता है। उसी के साथ इसमें मैं एक चम्मच बेसन डाल रही हूँ। बेसन के यहाँ पे दो काम है। पहला तो ये ये ग्रेवी को थोड़ा गाढ़ा बनाता है, थिक करता है, और दूसरा काम ये है कि इससे स्वाद भी इसका बढ़ जाता है। तो ये देखिए मैंने इसे भून लिया है, कलर बहुत अच्छा आ गया है। मैंने पूरी वीडियो स्किप कर दी है। तब तक भूना है जब तक कि तेल नहीं छूटने लगता और जो मसाला है वो बर्तन से बिल्कुल अलग नहीं हो जाता। ये जो ग्रेवी है देखिए बिल्कुल बर्तन से अलग हो गई है। तो ये वाला कलर, ये वाला टेक्सचर आने तक आपको ग्रेवी को अच्छे तरीके से भूनना है बेसन के साथ, तेज़ पत्ते के साथ, और हमने क्या डाला था, देगी मिर्च डाली थी। अब इन सारी चीज़ों को भुन जाने के बाद हम डालेंगे इसमें गरम मसाला। आप कोई भी नॉर्मल गरम मसाला डाल सकते हैं, कोई स्पेशल मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने जो खड़े मसाले डाले हैं उसी से ही बहुत अच्छा इसमें टेस्ट आने वाला है। साथ में मैंने डाल दिया है नमक। अभी आपको बहुत गाढ़ा लग रहा है, इतनी गाढ़ी तो नहीं होती है हमारी जो पनीर की सब्ज़ी होती है, तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, इसे थोड़ा सा पतला कर सकते हैं इस स्टेज पर। अगर आपको इसी तरीके से गाढ़ा खाना पसंद है तो आप पानी ना डालें। हमने जो शुरुआत में रोस्ट करके रखी हुई थी सारी चीज़ें वो इस स्टेज पे इसके अंदर ऐड करेंगे, और साथ में थोड़ी सी कसूरी मेथी। रेस्टोरेंट वाले जो होते हैं वो धनिया बहुत कम यूज़ करते हैं, कसूरी मेथी डालते हैं, उससे उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जितनी भी चीज़ें आपने देखी हैं इस सब्ज़ी में सारी घर पे इजीली अवेलेबल होती हैं। खाली काजू है जो शायद आपके पास नहीं हो तो आप उसके बगैर भी ये बना सकते हैं। आपने अगर कभी ट्राई नहीं किया है तो ट्राई करके देखें, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब ये पनीर, प्याज और कैप्सिकम डालने के बाद भी हमें इसे दो तीन मिनट तक भूनना है। ये काफ़ी थिक लग रहा है आपको, आपको इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही भुनने देना है और अगर थोड़ा सा पतला चाहिए तो आपको इसके अंदर इस स्टेज पर पानी ऐड करना है और पानी के साथ इसे अच्छी तरीके से बॉईल करना है। तो बस इसी तरीके से हमारी ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई। बहुत टेस्टी बनती है और आसान कितनी है, कितनी कम मेहनत में ये सब्ज़ी बनके तैयार हो गई और सबको बहुत ज़्यादा घर पे पसंद आई थी। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें इसे।